सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि yono sbi application में जो है आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। अगर आपका जो है bank account State Bank of India में है तो आप yono sbi application का यूज करके जो है आप अपने अकाउंट को फुल मैनेज कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से yono sbi application में जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कैसे आपको अकाउंट बनाना है, कैसे जो है आपको आईडी पासवर्ड क्रिएट करना है, सब कुछ मैं आपको टोटल प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो इसलिए जो है आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है yono sbi. जैसे ही आप yono SBI search करेंगे तो आपको yono sbi का जो है ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जो कि आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड है 100 मिलियन प्लस है। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उसके बाद जो है आपको ओपन करना है। जैसे ओपन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा। पहला ऑप्शन मिल जाएगा एग्जिस्टिंग एसबीआई कस्टमर और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा न्यू टू एसबीआई। अगर आप न्यू टू एसबीआई पे क्लिक करेंगे, जैसे कि चलिए मैं इस पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे कि अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ओपन सेविंग अकाउंट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप ऑनलाइन जो है अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद जो है होम लोन का ऑप्शन मिल जाता है, कार लोन का ऑप्शन मिल जाता है। बट अगर आप जो है yono SBI application में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं और आपका बैंक अकाउंट पहले से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है तो आपको जो है इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है एग्जिस्टिंग एसबीआई कस्टमर भी। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपको अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, अलाउ पे क्लिक करना है। उस पर जो है आपको सिम वन और सिम टू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर सिम वन में है या सिम टू में है। उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है। जैसे आप अलाउ पे क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर प्रोसेसिंग लेगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे जो है टाइमिंग चलेगा, कुछ देर देख सकते हैं यहाँ पे टाइमिंग चल रहा है, तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना है, कुछ सेकंड यहाँ पे टाइमिंग चलता है और उसके बाद जो है आपको अकाउंट डिटेल्स डालने का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे लैब आप लोगों को दिखा रहा हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बस आपको थोड़ा देर वेट करना है, कुछ इस तरीके से टाइमिंग चलने देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको अपना डाल देना है, जो भी आपके बैंक अकाउंट का नंबर है। उसके बाद जो है आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा create your SBI internet banking और यहाँ पे जो है प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको प्रोसीड का जो ऑप्शन आ रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाएगा आपको register for YONO with my ATM card और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स। तो मैं आपको बता दूं, जैसे कि अगर आप जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पहला ऑप्शन मिल रहा है रजिस्टर विथ जो है for YONO with my ATM card, तो आप यहाँ पे एटीएम कार्ड से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो आपको ये ऑप्शन को सिलेक्ट करना है रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको इसके लिए जो है ब्रांच विजिट करना पड़ेगा।
और ऊपर वाले ऑप्शन पे अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको जो है ब्रांच विजिट नहीं करना पड़ेगा। विदाउट जो है ब्रांच विजिट किए हुए आप जो है yono sbi application में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं एटीएम कार्ड की डिटेल से। तो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे जो ऑप्शन है register for YONO with my ATM card, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाता है फिर से। तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डाल देना है जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिलअप कर देना है जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। और नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको नेक्स्ट का, तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको ओटीपी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाता है। तो जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा। तो यहाँ पे ओटीपी डाल देना है, नहीं तो ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाता है। अगर ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं होता है तो आपको यहाँ पे मैनुअली डाल देना है। और ओटीपी डालने के बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले ऊपर पे लिख करके आ जाएगा रिव्यू यूजर डिटेल्स। तो यहाँ पे आपको रिव्यू करना है, जैसे कि आपका नाम शो कर जाएगा और उसके बाद जो है आपको सीआईएफ नंबर शो कर जाएगा, आपका सीआईएफ नंबर आपके बैंक पासबुक पे सीआईएफ नंबर होगा, यहाँ पे देख लेना है आपका सीआईएफ नंबर शो कर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा सिलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट। तो आपको तीनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे व्यू का ऑप्शन मिल जाता है, लिमिटेड का ऑप्शन मिल जाता है और फुल का ऑप्शन मिल जाता है। तो मैं आपको बता दूं सबसे बेस्ट है आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, फुल का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। याद रहे आपको इसी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एटीएम कार्ड डिटेल्स डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं एटीएम कार्ड डिटेल्स। तो यहाँ पे जो है आपको अपने एटीएम कार्ड का जो है लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर डाल देना है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है please enter last six digit of your ATM card. तो यहाँ पे अपने एटीएम कार्ड का जो है लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर डाल देना है और उसके बाद जो है नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको एटीएम पिन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे एटीएम पिन डाल देना है, जो भी आपके एटीएम कार्ड का पिन है यहाँ पे आपको जो है एटीएम कार्ड का पिन डाल देना है फोर डिजिट का। और उसके बाद जो है आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग का यूजर नेम क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ सेट इंटरनेट बैंकिंग डिटेल्स। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले एक यूजर नेम क्रिएट करना होगा, क्योंकि जो है आप yono sbi application में आप फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगा जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपने अकॉर्डिंग यूजर नेम आपको क्रिएट कर लेना है। जैसे कि अगर आपका नाम राजू है तो राजू, उसके बाद जो है आप चार अंक लिख सकते हैं नंबर में, तो कुछ इस तरीके से आपको क्रिएट कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे पासवर्ड है तो पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। पासवर्ड आपको ऐसा क्रिएट करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है your YONO internet banking user name. तो आपको कैसा यूजर नेम क्रिएट करना है तो देख सकते हैं यहाँ पे थ्री कैरेक्टर से लेकर जो है आप मैक्सिमम बीस कैरेक्टर तक जो है आप यहाँ पे यूजर नेम क्रिएट कर सकते हैं विदाउट स्पेस, किसी भी तरीके का स्पेस नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो है यहाँ पे आता है देख सकते हैं पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन, मैं यहाँ पे फिर से दिखा देता हूँ। री इंटर पासवर्ड का जो ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे पासवर्ड, तो पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। तो पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आठ कैरेक्टर से लेकर जो है आप बीस कैरेक्टर तक पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं।
जो कि आप जो है यहाँ पे कैपिटल में सबसे पहले आपको लिखना है, उसके बाद स्मॉल लेटर में, उसके बाद जो है आपको कोई सिंबल डालना है, जैसे कि एट द रेट, उसके बाद जो हैज ऐसा करके आता है, यहाँ पे आप सिंबल देख सकते हैं, इसमें से जो है आपको कोई सा भी एक सिंबल डालना है और उसके बाद जो है आपको नंबर डालना है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है पासवर्ड क्रिएट करना है, बहुत ही आसान है, बस आपको यूजर नेम क्रिएट कर लेना है, पासवर्ड क्रिएट कर लेना है अपने अकॉर्डिंग, और उसके बाद जो है आपको नीचे कन्फर्म का ऑप्शन मिल जाएगा, कन्फर्म पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सक्सेसफुल का मैसेज शो कर जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ आ जाएगा successful, you have successfully activated your account on YONO, यहाँ पे लिख करके आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले सिक्स डिजिट का जो है एम पिन सेट करना होगा, जो कि यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है सेट एम पिन, क्योंकि जो है आप दोबारा से yono SBI application जो है लॉगिन करेंगे तो आपसे बार बार जो है यूजर नेम पासवर्ड की मतलब यूजर नेम और पासवर्ड डालने का ऑप्शन नहीं मांगा जाएगा, बस आपको एम पिन ही डालना है, बस सिक्स डिजिट का। तो आपको एक बार एम पिन सेट कर लेंगे तो दोबारा से जब आप yono SBI application open करेंगे तो आपसे एम पिन ही मांगा जाएगा नंबर में, तो आपको एम पिन सेट करना है। तो एम पिन सेट करने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा सेट एम पिन का, तो आपको जो है सेट एम पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको एम पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है सेट पिन, तो यहाँ पे लिखा हुआ है सेट एम पिन, तो यहाँ पर ही इंटर एम पिन का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोनों में आपको सेम जो है एम पिन सेट करना है सिक्स डिजिट का। तो चलिए मैं यहाँ पे एम पिन सेट कर लेता हूँ। एम पिन सेट करने के बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिख करके आ जाएगा congratulation you have successfully registered, और आपको ओके का ऑप्शन मिल जाएगा, ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर देंगे तो आप जो है yono SBI application में जो है लॉगिन हो जाएंगे, जो कि आपको जो है yono SBI application का जो है इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि योनो पे का ऑप्शन मिल जाता है, अगर आपको मनी ट्रांसफर करना है तो यहाँ पे योनो पे का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके जो है आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से होम पेज पे आ जाता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप अकाउंट स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। इस पर क्लिक करके जो है आप F D account, R D account खोल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है योनो पे का, तो आप इस पर क्लिक करके जो है आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि चलिए मैं ये भी दिखा देता हूँ कैसे आपको मनी ट्रांसफर करना है। उसके बाद जो है आपको मनी ट्रांसफर करने के लिए एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं क्विक ट्रांसफर का, तो आप इस पर क्लिक करके जो है आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप एसबीआई बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करेंगे तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप जो है अदर बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करेंगे एसबीआई के छोड़ करके तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं बैंक अकाउंट से। इसी तरीके से आप बैक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको योनो कैश का, तो आप इस पर क्लिक करके जो है आप योनो एप्लीकेशन के थ्रू जो है आप एटीएम कार्ड से कैश निकाल सकते हैं, यानी कि जो है आप एटीएम से कैश निकाल सकते हैं। इसी तरीके से आपको जो है काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं योनो एप्लीकेशन में, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप yono SBI application में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.